बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper hacker में। मैं Suraj Raj और आज के भी देखने वाले हैं हम लोग जो भी छात्र बीए में है, bsc में है या फिर बीकॉम में है, तो उन सभी के लिए ये कंपलसरी सब्जेक्ट है बीकॉम सेकंड सेमेस्टर वालों का। BA BSc BCom second semester के स्टूडेंट है, उनकी बात करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है प्राथमिक चिकित्सालय स्वास्थ्य एक कंपलसरी सब्जेक्ट है, इसमें 100 एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। इसमें से आप यदि पैंतीस तीस मतलब तैंतीस से पैंतीस क्वेश्चन कर देते हैं तो आप पास हो जाते हैं, पास हो जाते हैं तैंतीस से कंपल्सरी। और मैं आपको पास कराने की गारंटी देता हूं। मैं आप इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जो मैं आपको नोट्स दे रहा हूं, बहुत छोटा नोट्स है, पाँच छः सौ क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है, आप बड़े आसानी से पढ़ लेंगे। आप खुद बहुत को जिसमें जान जाएंगे, समझ जाएंगे। और आपको एक, एक ऐसी कोई व्यक्ति यदि <clears throat> प्राथमिक चिकित्सालय से मान लीजिए किसी को कोई पेट दर्द हो रहा, कोई डूब रहा है पानी में, तो उसको बचाने के तरीके आपको यहाँ मिल जाएंगे, कैसे उसको बचा सकते हैं। किसी को चोट लग जाती है, आग में लग जाता है, बिजली पकड़ लेती है, तो किस तरीके से हम उसको अपना प्राथमिक चिकित्सालय देना चाहिए। डॉक्टर को, यदि डॉक्टर को हम वहां तक नहीं पहुंच पा रहे, उससे पहले हमें कौन कौन से उसको उपचार करना चाहिए, ऐसी बातें यहां सब कुछ हम देखेंगे, समझेंगे ध्यान से, बस लास्ट तक वीडियो बने रहिए। हम हर वीडियो में 50 क्वेश्चनों को देखेंगे, ठीक है। तो आपको सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमारे paper hacker dot in website पर जाना होगा। Paper hacker डॉट इन पर वेबसाइट पर जाने के आप जब लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इस तरीके से खुलेगी। आप सेकंड सेमेस्टर में bsc में तो bsc वाले पर टच कर देना, बीकॉम में है तो बीकॉम, बीए वाले बीकॉम और बीकॉम वाले पे तो बीकॉम वाले पर टच करेंगे तो नीचे आप जाएंगे, जैसे ही आपको देखेंगे यहां देखो मिल रहा है first aid and health, यहां से आप डाउनलोड कर लेंगे नोट्स को बड़े आसानी से, ठीक है। चलो अब बात करने हम लोग क्वेश्चनों की, कौन से क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। मैंने आपसे कहा कि 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 क्वेश्चन करने मतलब 35 क्वेश्चन कर देंगे, लेकिन हम हर वीडियो में 50 क्वेश्चन देंगे। पार्ट 1 ये हमारी वीडियो है, कौन सी बेटा पार्ट 1 है ये वीडियो का। पार्ट 2 इसी तरीके से 50-50 क्वेश्चनों को समझेंगे बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और जो छात्र हमारे टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। इंस्टाग्राम हमारी आईडी पर आप नहीं जुड़े हैं तो वहां भी जुड़ जाइए, जुड़ जाइए। आप B A B S C B com के या फिर आपका फर्स्ट 8 9 10 आपका भाई बहन कोई है तो उनको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए सभी चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़ यार, इतना करिए, ठीक है। अब बात करते हैं, हम समझते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, क्वेश्चन को पढ़ना है और उसके आंसर को पढ़ना है, क्वेश्चन को पढ़ना है उसके आंसर को पढ़ना है, क्वेश्चन को पढ़ना है आंसर को पढ़ना है, बाकी कुछ भी नहीं देखना है। यदि आपको सफल होना है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों में तो बोल रहा हूं, सफल होना है, पढ़ना है अच्छे तरीके से, क्योंकि यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला। तो क्वेश्चन पढ़ना है आंसर पढ़ना है, क्वेश्चन पढ़ना है आंसर पढ़ना है, क्वेश्चन पढ़ना है आंसर, बाकी कुछ नहीं देखना है, ओके। ऑप्शन किसी और को नहीं देखना है, इनको नहीं देखना है, ध्यान नहीं देना है, क्योंकि हम लोग अभी रट रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं, हम समझ के पढ़ेंगे, ठीक है, हम समझ कर पढ़ने वाले हैं। तो बस स्टार्टिंग करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ये है स्प्रेन। देखिए यहाँ है स्प्रेन, एक चोट है। अब ये पूछ रहा है किसकी चोट है। स्प्रेन जो चोट होती है वो बेटा जोड़ों की चोट होती है। किसकी चोट चोट होती है? जोड़ों की, जोड़ों की चोट होती है। लेकिन वो होती कहां पे है? तो आप कहोगे जब भी लगती है तो वो कहां लगती है? लिगामेंट की होती है। तो याद रखा लिगामेंट में ही चोट लगती है स्प्रेन। कैसे होती है स्प्रेन चोट? कहां लगती है? लिगामेंट। कहां की होती है? ये जोड़ों की होती है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से हम पढ़ेंगे समझकर, ओके। दूसरा क्वेश्चन निम्नलिखित में से लिगामेंट की चोट है तो ये मोच, जब मोच आ जाती है, जब मोच आ जाती है तो देखिए जो स्प्रेन बोलते हैं, स्प्रेन को हिंदी में हम लोग मोच बोलते हैं। कैसे बोलते हैं? मोच। जब मोच हो जाती है हम कहते हैं हड्डी की जोड़ा, मतलब हड्डी में चोट थोड़ी लगती है जब मोच आएगी। मोच आएगी तो जोड़ों में, मतलब हम हम चल रहे थे, अचानक हमारा पैर गड्ढे में पड़ा और मोच आ गई पैर में, कहते हैं ना मोच आ गई, दर्द हो रहा है जोड़ में नीचे या हाथ में कहीं, तो ऐसा कुछ मोच आ जाना कहाँ से आता है? जोड़ों में। तो जोड़ में आता है मोच। देखो यह क्या है, लिगामेंट की चोट है, मोच, मोच होती है, मोच की चोट होती है, ठीक है। उसके बाद में देखो आप बिल्कुल समझ रहे हैं अच्छी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है मोच, मोच शरीर में कहां आती है? अब हमसे पूछा है मोच आती कहां है, स्प्रेन कहां आता है भाई ये बता दो। तो आपको कि जोड़ में आता है, जहां हमारी जोड़ होता है, हम चल रहे हैं, जहां हमारा पैर का ये जोड़ है तो वहीं तो मोच आएगा, तो वो चीज हमें देखना है। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे। मैंने कहा क्वेश्चन पढ़ेंगे, आंसर पढ़ेंगे, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है, पढ़ना नहीं है, समझ रहे हैं ना मेरी बात को। ऑप्शन टाइप एक दूसरा कौन, निम्नलिखित में से कौन सी त्वचा का चोट है? अब कहें त्वचा की चोट कौन सी होगी भैया? रगड़। यहाँ कह रहे हैं मान लीजिए आपका ये मुंह है, मान लीजिए आपका मुंह है, अब मुंह में रगड़ लग गई तभी तो त्वचा की चोट लगेगी। कहीं भी त्वचा है, आपका हाथ है और कहीं खिसक गया, मतलब किसी चीज में लग गया तो क्या है, रगड़ हो गया, तो यही तो त्वचा की चोट कहलाएगी। ये त्वचा की जो रगड़ कहलाती है, रगड़ से ही त्वचा की चोट लगती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ क्या है, खिंचाव संबंधित किससे होता है? बेटा खिंचाव मांसपेशियों से। बेटा हड्डी थोड़ी खिंचेगी, आप बताओ हड्डी खिंचेगी नहीं। जोड़ा खिंच सकता है? नहीं खिंच सकता। मांसपेशियां खिंचती है। हमारी जो मांस है ये ऊपर की ये हड्डी, मतलब ये मांस है, मान लीजिए खाल है, खाल को तो हम ऐंठ सकते हैं ऊपर को, हड्डी थोड़ी जाएगी यार बाहर को, समझ रहे हैं ना, वो चीज समझ के पढ़ना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, मैं समझा रहा हूँ बहुत अच्छी तरीके से। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, करो करो पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, करो फटाफट, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट बोल रहा है <clears throat> देखो उंगली की चोट में किस बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? बैंडेज जानते हैं? बैंडेज जहां चोट लग जाती है तो हम कुछ कागज टेप जैसा चिपकाते हैं, मेडिकल मिल जाता है बैंडेज, पता होगा आपको, मिल जाता है बैंडेज मिल जाता है। तो वो वो कौन सा बैंडेज होता है बताओ, वो कैसा होता है? रोलर बैंडेज के नाम से बोलते हैं। रोलर, रोलर मतलब गोल वाला, गोल वाला होता है, रोलर बैंडेज बोलते हैं, ठीक है। याद रखिए जब उंगली में चोट लग जाती है तो कौन से बैंडेज? रोलर बैंडेज का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को बताइए।
इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको बताना है। देखो बहुत अच्छी, यहां कह रहा है चोटिल स्थान पर, चोटिल का मतलब है चोट वाले स्थान पर गर्म विधि का प्रयोग करने से रक्त नलिका पर क्या प्रभाव पड़ता है। मतलब चोटिल का मतलब है यदि हमारे हमारे हाथ में कहीं भी चोट लग गया है, अब चोट लग गया है और वहां हम क्या करें, गर्म पानी से धोएं या फिर गर्म पानी से हम सिकाई करें, तो जो वो रक्त है, रक्त नलिका है, मतलब जो जहां हमारी नसें हैं, चोट लगी है, वहां पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए। तो वहां पर क्या होगा, वो जो नलिकाएं हैं जहां चोट लगी हुई है, वो जो नलिकाएं हैं, जो नसें हैं, ठीक है, जो सिराएं हैं, धमनी जो सिराएं होती हैं, वो क्या हो जाती है, फैल जाती हैं। फैल हो जाएगी तो जब फैलेंगी वो, जब बड़ी हो जाएंगी तो भाई क्या होगा, ब्लड क्या होगा, ज्यादा बहेगा। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। चलो अब यहां इसका विपरीत भी आपको देखने को मिलेगा, यदि हम इस पर ठंडा पानी लगा दें तो क्या होगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्थि। अस्थि भंग का लक्षण क्या होता है? अस्थि भंग का मतलब होता है नष्ट हो जाना, नष्ट मतलब कि खंडित हो जाना, मतलब कि टूट जाना, मतलब ये हड्डी हमारी यहां से टूट गई, यहां से टूट गई, खंडित हो गई। तो भंग का मतलब, अस्थि माने होता है हड्डी, हड्डी भंग हो जाना, हड्डी टूट जाना, किसके कारण, दर्द होगा। इसके लक्षण क्या होगा, यदि हड्डी टूट जाएगी, दर्द होना, सूजन आ जाना, उस जगह पे हड्डी टूट गई तो सूजन आ जाएगी। और टूटे, कह रहा है टूटे स्थान पर चटपट की आवाज आना, जहां टूटी हड्डी वहां से चटपट की आवाज आएगी और हड्डी क्या है, टूटी हुई हम मान सकते हैं। उपरोक्त सभी का ऑप्शन लगा देंगे। इस तरीके से आपको पढ़ना है, क्योंकि आपको जहां उपरोक्त सभी है तो ऑप्शन हमें सभी पढ़ने होंगे, ठीक है। जहां केवल एक आंसर दे रखा है वहां एक ही पढ़ना है। मैंने इस तरीके से आपको दिए। कुछ नोट्सों में क्या होता है कि यहां तो क्वेश्चन दे रखा है, उसका आंसर लास्ट पेज पर दे रखा है, यार बच्चा पीडीएफ बनाएंगे तो हम कैसे पढ़ेगा, तो हम लोगों ने इस तरीके से आपके लिए कुछ अच्छे तरीके से गाइड किया है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पीडीएफ को अभी आप डाउनलोड करेंगे। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वेबसाइट पर जाइए Paper hacker डॉट इन पर जाकर डाउनलोड कर लीजिए। अब यहां देखो कह रहा है चोटिल, चोटिल का मतलब क्या होता है, चोट वाले स्थान पर ठंडे विधि का प्रयोग किया जाए, मतलब ठंडा पानी बर्फ वगैरह डाल दिया जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यहां बोल रहा है भैया सिकुड़ जाएंगी, जो धमनियां होंगी, जो नलिकाएं होंगी, जो नसें होंगी, वो क्या होंगी, सिकुड़ जाएंगी। बकलोल समझ रहे हैं ना आप सभी लोग, ध्यान से समझ लेना। क्या हो जाएंगे, सिकड़ जाएंगे। सिकड़ने का मतलब क्या है, छोटी हो जाएंगे और वहां से ब्लड शराब क्या होगा, कम हो जाएगा। समझ लो मेरी बात समझो। जैसे कि मैंने अभी क्या हुआ, पीआरपी कराई थी चेहरे अपने मतलब सिर पे, ठीक है, तो जहां जहां इंजेक्शन लग रहे थे दर्द हो रहा था। मैं जैसे ही ठंडा पानी, एक बैग आता है जिसे हम सुल बैग बोलते हैं, उसको हमने रख दिया, उसके बाद में क्या हुआ, दर्द होना खत्म हो गया। तो इस तरीके से आपको जो चोट भी लगेगी, यदि आप कभी जल जाते हैं, चोट लग जाती है कहीं भी, तो और हम पानी में यदि हाथ को भिगे देते हैं तो वहाँ से हमें दर्द नहीं होता है। आपको पता होगा ना, दर्द नहीं होगा। जल जाएंगे हम पानी में भिगे देते हैं तो दर्द नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि वहाँ क्या है, वो बीज सुन्न हो जाता है, मतलब कि वहाँ क्या होता है, जो धमनियाँ होती हैं वो सुकड़ जाती है, ठीक है। इस वजह से आप बर्फ में कर दो तो और वो आ जाएगी, मतलब क्या है, सुकड़ जाएंगी, आपका ब्लड है वो निकलना ही बंद हो जाएगा। आप समझो यार, ब्लड निकलना ही, यदि मान लीजिए ब्लड नहीं रुक रहा, आप ठंडा बर्फ वगैरह बांध दो, ठंडी चीज बांध दो, बंद, खत्म, रुक जाएगा भाई, ठीक है, समझ गए ना बकलोल। अब यहां देखो ध्यान से, उसके बाद में क्या है, अस्थि। अस्थि भंग होना, अस्थि भंग होना कितने प्रकार का हो सकता है, मतलब हड्डी कितने प्रकार से टूट सकती है, तो आपको तीन प्रकार से टूट सकती है। जब भी अस्थि भंग होगी, हड्डियां जब टूटेंगी तो तीन प्रकार से टूट सकती है। हम आगे आगे बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन अभी समझते हुए चलो, ठीक है। कभी भी क्वेश्चन आ जाए हड्डी मतलब अस्थि भंग कितने प्रकार की हो सकती है, तो आप तुरंत बता दो तीन प्रकार की हो सकती है, क्योंकि मैंने आपको पढ़ा है वो चीज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विदारण क्या होता है, त्वचा की चोट क्या कहलाती है, विदारण कहलाती है, ठीक है, क्या कहलाती है, विदारण कहलाती है, जैसे हम लैक्रेशन बोलते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी पेशी चोट नहीं है, मतलब पेशी क्या है, पेशियां चोट नहीं, मतलब क्या है, चोट, चोट वाली पेशियां कौन सी नहीं होती है। आपको देखो ये जो आप देख रहे हैं एब्रेजन, ये एक चोट वाली पेशी नहीं होती है, क्योंकि स्टे, जो स्टेन होता है वो मोच कहलाती है, पुल कह सकते हैं। लेकिन जो आप ये वाला जो देख रहे हैं ना एवरेजन, एवरेजन एक पेशी में चोट नहीं लगती है। ऑप्शन नंबर यहाँ सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो इसको देखिए, यहाँ है हेमाटोमा क्या होता है, हेमाटोमा, हेमाटोमा जो होता है वो रक्त के साथ सूजन आ जाती है, उसे हम हेनो, हेमाटोमा बोलते हैं। मतलब रक्त भी बह रहा है, रक्त के साथ क्या आता है, रक्त के साथ सूजन, ठीक है, होती है, तो वहां क्या होता है, हेमाटोमा बोला जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहां बोला गया है जो सबलक्शन जो चोट होती है वो किससे संबंधित होती है, तो जोड़ों से संबंधित होती है, ठीक है। जो सबलक्शन जो चोट होती है वो जोड़ से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आंतरिक चोट। आंतरिक का मतलब है हमारी बॉडी के अंदर कोई चोट लगी, गुम चोट कहते हैं हम लोग, गुम कह रहे हैं, गुम चोट लग गई यार, अंदर, बाहर खून नहीं निकला, अंदर चोट लगी है, और वो कैसी हो गई, नीली नीली कलर का हो गया, नीला कलर होता था ना, खून मर गया भैया, कहते हैं ना खून मर गया। तो आंतरिक चोट की स्थिति में अंग का रंग हो जाता है, यदि अंदर कोई चोट लग गई, ब्लड बाहर नहीं निकल पाया और अंदर ही वो खून मर गया, कहते हैं नीला पड़ जाना, तो वो कैसा हो जाएगा, नीला पड़ जाता है, ठीक है, ये चीज होती है। नेक्स्ट, जहां ब्लड स्रावित नहीं होगा वहां क्या होगा, रक्त पूरी तरीके से जिस पार्ट में नहीं पहुंचेगा बॉडी के, वहां नीला पड़ जाएगा, ये चीज है। यहाँ कह रहा है जिसमें पेशियां तन जाती हैं या फिर ऐंठ जाती हैं, उस चोट को किस नाम से जानते हैं। मान लीजिए आपकी पेशियां हैं वो तन गई या फिर ऐंठ गई, उस चोट को हम किस नाम से जानेंगे, उसको हम क्या नाम से जानेंगे, स्ट्रेन, जिसे हम मोच कहते हैं। भैया मोच आ गई, कहते हैं ना मोच आ गई, एकदम तनी थी फिर वापस आ गई भाई, तो क्या हो गई हमारी पेशियां, कोई मानी कोई हमारी क्या हुआ, कोई जोड़ था, हमने ऊंचे खाली में पैर रख दिया, तन गई, जो मतलब कभी पहुंची नहीं थी, उसके बाद तनी फिर वापस आ गई, ऐंठी फिर वापस आ गई, तो ऐसे मोच को हम स्ट्रेन बोलते हैं, मतलब कि मोच बोलते हैं। ओके चलो उसके बाद में क्या है, हैमस्ट्रिंग मांसपेशियों की मोच होती है, वो कैसी है, घाव की मांसपेशियां होती है, ठीक है, कैसी होती है, जो सॉरी जांग की जो मांसपेशियां होती हैं उसकी बात की जा रही है, ठीक है।
जो हैमस्ट्रिंग मांसपेशियां की मोच जो होती है वो कैसी होती है, जांग, जो जांग की मांसपेशियां होती हैं वो मोच कहलाती है, ठीक है, समझ रहे हैं, हैमस्ट्रिंग याद रखना बहुत अच्छे इंपॉर्टेंट है, जांग की जब मोच आती है तब। यह कह रहा है प्राथमिक उपचार का कौन सा उद्देश्य नहीं है, तो प्राथमिक उपचार का जो कौन सा उद्देश्य नहीं है वो आपको बताना है। तो घायल को घबराह कह सकते हैं घटना स्थल पर छोड़कर चिकित्सालय को बुलाने जाना, ये गलत है। मान लीजिए आपको एक्सीडेंट यहां किसी का हुआ और आपने इस व्यक्ति को देखा यार अरे इस व्यक्ति को बहुत खून बह रहा है, तो आपने इसको तो ले जाने के बजाय, इसको खून रोकने के बजाय आपने क्या किया, सीधे अपनी बाइक को हॉस्पिटल मार दिया। भैया हॉस्पिटल पहुंचने के बाद कहा डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब एक पेशेंट, एक मतलब एक्सीडेंट हो चुका है, उसको आप देखिए बहुत खून बह रहा है। आप फिर डॉक्टर को बुलाने के बाद फिर दोबारा उसके पास जाते हैं, तब तक वो व्यक्ति क्या हो जाता है, चल गया भाई, मर गया, खत्म, खत्म हो गया। अब क्या करोगे, ना तुम फायदे में रहो ना डॉक्टर, कुछ भी नहीं, मतलब किसी की आप कोई मदद नहीं कर सकते, गलत बात है। तो उसने कहा ऐसा उद्देश्य नहीं होना चाहिए। सबसे पहला आपको उद्देश्य क्या होना चाहिए, जीवन बचाना, चाहे कुछ भी हो जाए। आपने किसी एक्सीडेंट व्यक्ति को देखा, जी हाँ देखा, उसको ब्लड बह रहा है, तुरंत उसको उठाया, सही हो भाई, कैसे हो, पानी पानी पिलाया, और उसको जहां ब्लड आ रहा है वहां ब्लड की जगह पे कुछ ना किसी कपड़े द्वारा उसको ब्लीडिंग को रोकेंगे, रोकेंगे, यदि बेहोश आदमी है तो भी रोकेंगे। रोकने के बाद एम्बुलेंस वगैरह को फोन करेंगे। देखो गंभीर, देखो कह रहा है हालत, कह रहा है हालत को गंभीर होने से बचाना, जहां भी जितना आप बचा सकते हैं। मान लीजिए वो पानी में डूब रहा है तो उसको आ, मतलब कि उल्टा लेटा उसको पानी को निकालना, डॉक्टर को थोड़ी बुलाने जाओगे भैया पानी में डूब गया देखिए निकाल, अब निकालो तुम, डॉक्टर आएगा तो निकालेगा। आप खुद कर सकते हो। प्राथमिक उपचार का मतलब यही होता है, पहले आप उपचार करो उसके बाद डॉक्टर करेगा, समझ रहे हैं ना। उसके बाद में क्या है, स्वास्थ्य लाभ में आवश्यकता, सहायता करना, मतलब जो स्वास्थ्य लाभ है उसकी सहायता करना, जितने भी हो सकता है उसको सहायता करना, ठीक है। अब ये चीज है, कभी घटनास्थल पर छोड़कर नहीं जाना, चिकित्सालय को बुलाने नहीं जाना है, आपको पहले खुद अपना खुद उसका ट्रीटमेंट जो भी करना है करो, खून ब्लड रोकना है रोको, उसके बाद में हॉस्पिटल उसको ले जाना है ले जाओ और उसको भर्ती करा दो, ठीक है। पहला आप खुद करेंगे, जितना बचाने की होगी, जितना आप जानते हैं उतना उसके साथ करो, बचाने की कोशिश करो, उसके बाद छोड़ उसको हॉस्पिटल कराओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में सूजन का उपचार। मान लीजिए मांसपेशी में यदि सूजन आ जाती है तो आप गर्म पानी से धो दीजिए। जैसे कहते हैं ना, हम चलते चलते, यदि चलते चलते हमारे पैर सूज जाते हैं तो हमें ठंडे पानी से नहीं धोना है, ठंडे पानी से धोगे तो बहुत गड़बड़ी हो जाएगी, गर्म पानी से धो देना, नमक डाल कर काम चल जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का दर्द कम होने के लिए निम्न से कौन सा प्राथमिक उपचार करना चाहिए। मान लीजिए हमारी बॉडी में दर्द हो रहा है तो उसको हमें कौन सा उपचार करना चाहिए, घर पे प्राथमिक उपचार की बात की है तो स्टीम बाथ करना चाहिए, स्टीम बाथ, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्राथमिक चिकित्सालय आवश्यक होता है, क्यों? देखो किस किस को होता है प्राथमिक चिकित्सालय? छात्र है तो भी, अध्यापक है तो भी, माता पिता है तो भी, आप सभी को कोई भी है आपको पहले खुद से ट्रीटमेंट करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई आपके घर में किसी को बुखार आ जाता है तो आप क्या करते हैं, गिलोय वगैरह जो देसी दवाइयाँ होती हैं उसका आप इस्तेमाल करते हैं जो आप जानते हैं, ठीक है। उसके बाद यदि वो नहीं होता है सही तब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, यही तो करते हैं ना आप। मान लीजिए आप छोटे डॉक्टर के पास गए, थैला छाप डॉक्टर के पास गए, प्राथमिक उपचार यही हुआ, आपको बुखार आया, थैला छाप डॉक्टर के पास गए, अब उस पर कुछ नहीं हुआ, उसके बाद आप सही डॉक्टर के पास हॉस्पिटल पहुंचे, उसने आपको ठीक किया, तो प्राथमिक उपचार किसका हुआ? जिसने आपको पहले दवाई दी, ठीक है, ओके। चलो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया ये अधिकार किसको आवश्यक कौन है? कोई भी हो सकता है, यदि आप छात्र है तो भी आपको करना चाहिए, अध्यापक है तो भी, माता पिता है तो भी आपको उपचार करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृत्रिम श्वसन की विधि नहीं है। निम्नलिखित में से कृत्रिम का मतलब होता है जो हम लोग, हम लोगों ने जो बनाई है, मतलब ऑक्सीजन को इकट्ठा किया, उसके बाद में नली द्वारा, ठीक है, मास्क लगाकर, मतलब कि ऑक्सीजन लगाकर वो आपको चढ़ा रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं, ये जो है वो कृत्रिम श्वसन विधि है जो हम लोगों ने किया है। जो प्राकृतिक है वो कौन सी नहीं है, तो आप कहोगे देखो जो सेफर होत विधि होती है ये भी बना रखा है, ठीक है, और जो सिल्वेंट, सिल्वेस्टर विधि होती है ये भी हम मानव निर्मित है, कृत्रिम है, ठीक है। लेकिन जो आप देख रहे हैं ना ये सार्जेंट विधि, ये कृत्रिम विधि नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर हम डी को बात करेंगे, बाकी सब कृत्रिम विधि है। जो लोग यहाँ कह रहा है प्राथमिक चिकित्सा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश में किया गया था, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछेगा प्राथमिक चिकित्सालय का प्रयोग सर्वप्रथम कौन से देश में किया गया था शब्द का, तो आप कहना इंग्लैंड में, ठीक है, इंग्लैंड में, ओके। अपनाया किसने, कहां गया था, तो इंग्लैंड में ही अपनाया गया था। प्राथमिक चिकित्सालय, चिकित्सा से आप क्या तात्पर्य है, मतलब परिभाषा क्या है प्राथमिक चिकित्सालय की, तो यहां कह रहा है डॉक्टर के पहुंचने से पूर्व किसी रोगी को दिए जाने वाला उपचार, मतलब डॉक्टर वहां पहुंचा नहीं उससे पहले ही आपने उसको बहुत कुछ सही कर दिया, तो ये क्या कहलाता है, प्राथमिक उपचार कहलाता है। ओके, समझ रहे ना मेरी बात। चलो ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर देना। रोगी को अस्पताल पहुंचाना ये आपका प्राथमिक उपचार नहीं है, किसी को दिए जाने वाला समान उपचार ये आपका उपचार नहीं है, ठीक है। आप पहले डॉक्टर से पहले कोई भी उसके लिए दवाई ट्रीटमेंट वगैरह करते हैं तो प्राथमिक उपचार के अंतर्गत रखा जाता है। कह रहा है किसी खिलाड़ी के घुटने में चोट लगने पर आप पट्टी बांधने का आकार दोगे। मान लीजिए किसी व्यक्ति को ये घुटना है, उसका ये घुटना है, ठीक है, ये घुटने में चोट लगी, तो आप इसको कौन सा आकार दोगे? ये घुटने में इसके चोट लग गई है, एक खिलाड़ी है, तो उसे किसका आकार दोगे? आठ का। किसका आकार दोगे? आठ का आकार देंगे। ऐसे करके बांधेंगे, ऐसे करके बांधेंगे, उसके बाद में ऐसे करके बांधेंगे, ऊपर नीचे दोनों तरफ से बन जाएगा। तो ये जो है ना, ये वाला और ये वाला, ऐसे करके, ऐसे ऐसे, ये जो आप दे रहे हैं ना, ऐसे करके, ऐसे ऐसे, आठ का आकार देंगे, आठ का, ठीक है। तो ये से क्या होगा कि जो है वो इधर उधर फिसलेगी नहीं, ठीक है, तो आठ का आकार देंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कृत्रिम विधि से स्वास्थ्य कब देते हैं? कृत्रिम का मतलब होता है जो लोग मानव निर्मित है या जो मानव ने एक व्यक्ति को जो सांस की आवश्यकता है, ऑक्सीजन की आवश्यकता है, उसको हम यदि देना है तो वो कब देंगे? जब दम घुटेगा, जब उसका दम घुट रहा है तब, ठीक है। जब उसको क्या कर रहा है, फंदा, गले में फंदा पड़ रहा है कि भैया मुझे सांस नहीं आ रही है, कुछ हो जाए दो <laughs> कर रहा है, उस समय हम ऑक्सीजन को उपचार करेंगे। या फिर जल में डूब गया है, जल में डूब गया है और उसको हमने पानी निकाल दिया, उसे ऑक्सीजन की आवश्यकता है, क्योंकि फेफड़ों में टोटल वो ऑक्सीजन ले नहीं सकता, क्योंकि आपको पता है ये वायु है, इस वायु में 16% ही ऑक्सीजन होती है, हमें टोटल ऑक्सीजन की जरूरत है इस बॉडी को, तो कहाँ से देंगे? डायरेक्ट ऑक्सीजन देंगे, ओके, हॉस्पिटल वगैरह जो होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद में कह रहा है किसी व्यक्ति के पानी में डूबने पर आप क्या करोगे? कोई पानी डूबे डूब गया है तो पेट के बल लिटाल कर उसको निकालोगे, पेट के बल उसको दबा दोगे, ठीक है, और ऊपर से दबाओगे और निकल जाएगा पानी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोटों के तुरंत उपचार किस क्रम में होता है? मान लो किसी व्यक्ति को चोट लग गया है तो उसका आप उपचार किस क्रम में करेंगे, ऐसा क्वेश्चन आया को है तो आप राइस को याद कर लेना। राइस माने चावल, आप जानते होंगे चावल सभी लोग खाते हैं, और राइस को स्पेलिंग होता है आर सी ई होता है, आर आई सी ई राइस होता है। तो राइस ही आप याद कर लेना कि हम जब भी कोई चोट लग जाती है तो उसको राइस खिला देंगे, काम हो जाएगा। तो राइस एक ट्रिक हो जाएगी आपकी, ट्रिक राइस। तो राइस में आपको प्राथमिक उपचार के अंतर्गत रखा गया है, या चोट के तुरंत, चोट को यदि कोई चीज को लग जाती है तो तुरंत उपचार हम आपको बता रखे आर राइस होता है, चावल एस कह सकते हैं, तो याद रहेगा राइस होगा। आप कभी गलती तो नहीं, गलत नहीं होंगे, आप राइस तुरंत लगा देंगे कि राइस है भैया, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ये चीजें हैं, ठीक है। चोट लग जाती है तो कौन सा उपचार होगा क्रम का? राइस होगा, आर आई सी ई। मैं आपको इसकी फुल फॉर्म भी अभी नीचे बताऊंगा, चिंता मत करो। यहां देखो क्या कह रहा है, यह कह रहा है घायल व्यक्ति का स्थानांतरण कर सकते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति बहुत ज्यादा घायल है, उसको दूसरे स्थान पर पहुंचाना। स्थानांतरण का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाना, स्थानांतरण कहलाता है। अब ये कब होगा? आप कहोगे स्ट्रेचर द्वारा। स्ट्रेचर कैसा होता है? स्ट्रेचर जिसके चार पहिए होते हैं, उस पर लिटाल कर, उस पर लिटाल कर यदि उसको लिटाल दिया और उसको इधर से उधर ले गए तो स्ट्रेचर द्वारा हम ले जा सकते हैं। या फिर हस्त हाउस, मतलब कि हा, मतलब हस्त मतलब हाथों के आसन द्वारा हाथ में उठाकर आप उसको ले जा सकते हैं दूसरे स्थान पर। दूसरा क्या है? एम्बुलेंस द्वारा। ये बात सही है, उपरोक्त सभी की टिक लगा दो, बात खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कृत्रिम श्वसन देने की विधि कितनी होती है? चार विधियां होती हैं। यदि हम ऑक्सीजन को किसी को देते हैं, कृत्रिम मानव निर्मित ऑक्सीजन को देते हैं, तो चार विधियां होती हैं। उन विधियों के बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले समझ लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या है, यहाँ टूर्निकेट का प्रयोग किया जाता है। देखो यहाँ बोला गया है जो टूर्निकेट का है, टूर्निकेट, यहाँ केट को हम कट पढ़ लीजिए, टूर्निकट मान लीजिए, कट मतलब लग गया, अरे कट क्या लग गया बेटा, कट लग गया। अब कट लगेगा तो क्या होगा बेटा, खून तो बहेगा। रक्त स्राव को रोकने के लिए टूर्निकेट का प्रयोग किया जाता है। यू आर राइट, समझ गए, ये ट्रिक है बेटा, ये ट्रिक आपको याद रहेगी। टूर्निकेट कट, टूर्निकट मतलब कट, कट लग गया, कब कट लगेगा तो क्या होगा, खून बाहर निकलेगा। इसको रोकने के लिए किसका यूज करेंगे, टूर्निकेट का यूज करेंगे। बात खत्म, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सालय का मूल उद्देश्य क्या है? प्राथमिक चिकित्सालय का चिकित्सक का चिकित्सा का जो मूल उद्देश्य होता है, प्राथमिक चिकित्सा का जो मूल उद्देश्य होता है वो क्या होता है? तो जीवन बचाना ही प्राथमिक उपचार होता है या प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है, जीवन बचाना। मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया, आप उसको मान लीजिए यहां से वहां लेके जाएंगे तब तक वो मर जाएगा, आप डॉक्टर को सूचित करेंगे, आप तुरंत उसको उठाइए हॉस्पिटल लेके जाइए, कम समय में अच्छा काम करिए और आपको जो भी उसको खून फून रोकना है उसको रोकिए, उसको अनुशासन दीजिए, पानी पिलाइए और भाई जो तुम्हें देना है वहां दे सकते हो, ठीक है, और उसको जीवन बचाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है, यह बोला गया कृत्रिम श्वासन देनी चाहिए तो दम घुटने पर, बस दम घुटने पर देनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, प्राथमिक चिकित्सा शब्द का प्रयोग कब किया गया था? 1879 में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी को लगा देना है, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्राथमिक उपचार का सिद्धांत क्या होता है? उपरोक्त सभी, तुरंत उपचार करना, जीवन खतरे से बाहर करना और डॉक्टर को, डॉक्टर का प्रबंध। ये क्या करना, डॉक्टर को प्रबंध का मतलब है डॉक्टर का तुरंत बुला देना, डॉक्टर को बुला के लाना तुरंत, तो ये प्राथमिक उपचार के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक, यहां कह रहा है आंतरिक रक्तस्राव को कम करने के लिए प्राथमिक उपचार किया जाता है। मान लीजिए आपने क्या हुआ, चोट लग गई, गिर गए कहीं तो गुम चोट लग गई कहते ना, और वहां खून कैसे हुआ, नीला पड़ गया, नीला नीला खून पड़ गया, तो उसमें आप क्या करेंगे, उसमें आप बर्फ की थैली का यूज करेंगे, ठीक है, आंतरिक स्राव को कम करने के लिए। आंतरिक स्रावर है मतलब इसको मान लीजिए यहाँ आपको बहुत दर्द हो रहा है, यहाँ कुछ दर्द हो रहा है, यदि आप यहाँ बर्फ वगैरह लगा लेंगे तो वहां दर्द होना बंद हो जाएगा बर्फ की थैली लगाकर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, खुली चोट पर क्या लगाना चाहिए या फिर लगाया जाता है? यदि खुली चोट है उसमें आप क्या लगाएंगे, ठीक है, तो या फिर किससे आप धोएंगे, ऐसे भी कह सकते हैं खुली चोट पर लगाया जाता है तो क्या लगाया जाता है। देखिए आप एनएस जो आती है, ठीक है, एनएस जो बोतल आपने सुनी होगी, ठीक है, फ्लूइड आता है ये एनएस नाम से, नॉर्मल साइड बोलते हैं इसको, फुल फॉर्म होती है इसकी। इससे आप उस घाव को धो सकते हैं जहां चोट लगी है। उसके बाद में सेवलॉन या फिर डिटॉल से, या फिर डिटॉल से उस घाव को लगाकर धोकर आप बेटाडीन की पट्टी कर सकते हैं बड़े आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक चोट की स्थिति में सिकाई करनी चाहिए। कोई व्यक्ति आंतरिक चोट लगा है, ठीक है, मैंने कहा ना आपको कभी अंदर चोट लग गई है, हाथ में पैर में कहीं भी गुम चोट है, लाल या नीला नीला कलर का दिखाई दे रहा है, तो उस समय आप बर्फ की आप सिकाई करिए, काम हो जाएगा आपका, बर्फ की सिकाई करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है रक्तस्राव में, देखो कह रहा है रक्तस्राव पट्टी रखनी चाहिए। अब मान लीजिए कोई रक्तस्राव हो रहा है, ठीक है, आपको खून निकल रहा है, बहुत ज्यादा खून निकल रहा है आपके हाथ से, ये हाथ है आपका, यहाँ से खून निकल रहा है बार बार, टप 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 बूंदे गिर रही हैं, तो आप क्या करेंगे यार, बहुत ज्यादा यहाँ गर्म आपका हाथ होगा तभी तो ब्लड रहेगा, यहाँ इसको ठंडा पानी से धोइए, ठंडा पानी से धोइए, रक्तस्राव आधा हो जाएगा, आधा पक्का। ठंडे पानी से यदि आप रखेंगे, ठंडे पानी में अपने हाथ को रख देंगे तो वो आधा हो जाएगा, आधा मतलब 100% पानी निकल, धड़ाधड़ धार बनी हुई है तो आपको क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, बहुत रुक जाएगा। वैसे उसके बाद में आप पट्टी बांधी अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। गर्म पानी से कभी मत करना और और खून बहेगा, ठीक है, जिससे क्या होगा, जो हमारी नसें होती हैं वो सुकड़ जाती हैं ठंडे पानी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन होती है प्राथमिक चिकित्सालय का मुख्य उद्देश्य है, तो वो होता है घायल की जीवन रक्षा। कोई घायल व्यक्ति है उसको जीवन रक्षा करना प्राथमिक चिकित्सा है, प्राथमिक उपचार के अंतर्गत रखा जाता है। यह कह रहा है भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी, तो आप कहोगे 1920 में हुई थी। ऑप्शन नंबर हम ए को लॉक करेंगे, ठीक है। रेड क्रॉस सोसाइटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 1920 में हुई थी। चोट लगने पर स्रावित रक्त नहीं जमता है, तो चोट लगने पर जब किसी व्यक्ति को एक रोग होता है जिसका नाम है हीमोफीलिया, जिस व्यक्ति को हीमोफीलिया रोग होता है उसका रक्त का थक्का नहीं जमता है, उसे विटामिन के के इंजेक्शन लगाए जाते हैं या फिर और भी ट्रीटमेंट दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्राथमिक सहायता देने वाले व्यक्ति में होनी चाहिए। तो प्राथमिक प्राथमिक सहायता देने वाले कौन होते हैं, उनमें क्या क्या होनी चाहिए, उनमें तीक्ष्ण वृद्धि होनी चाहिए, धैर्य होने चाहिए और सहानुभूति होनी चाहिए। वही प्राथमिक चिकित्सा दे सकते हैं जिसमें बहुत दृक्ष कह सकते हैं तीक्ष्ण वृद्धि हो, मतलब बहुत अच्छा धैर्य हो कि भाई मैं इसको बचा लूंगा, कुछ भी हो जाए, तो उनको अपने आप पर विश्वास विश्वास होना चाहिए कह सकते हैं, ठीक है। तो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक में रक्तस्राव हो रहा है तो क्या करेंगे? यदि आपके नाक से खून निकल रहा है, रक्तस्राव का मतलब होता है खून निकल रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, सिर ऊपर रखना चाहिए। हमेशा सिर को कैसा रखना है, ऊपर रखना है, ठीक है। नाक से बह रहा है तो नाक को थोड़ा सा ऊपर रखिएगा, ऊपर उठा के नाक को आसमान के ऊपर कर दीजिए, अपने आंख से आसमान के ऊपर देखिए, ठीक है, काम हो जाएगा, रुक जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ कह रहा है प्राथमिक सहायता का सर्वोत्तम नियम क्या है, वो है रोगी को अस्पताल ले जाना। प्राथमिक सहायता, प्राथमिक पहली सहायता आप ये करेंगे तब कहलाएगी जब आप किसी रोगी को अस्पताल लेके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डूबते हुए व्यक्ति से आप क्या प्राथमिक उपचार देंगे? कोई व्यक्ति डूब रहा है तो आप क्या करेंगे, तुरंत पानी से बाहर निकालेंगे यदि, ठीक है, अचेत हो तो तुरंत कृत्रिम श्वसन देंगे। यदि आपको आवश्यकता है, मतलब आपके पास है तो ऑक्सीजन दे सकते हैं, वरना अपने मुंह से भी उसको फूंक सकते हैं, ठीक है। और पेट के बल लिटाल कर उसके पानी को बाहर निकालने की कोशिश करेंगे, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक उपचार का उद्देश्य होता है। तो प्राथमिक उपचार का उपरोक्त उद्देश्य होता है, मतलब कि डॉक्टर के आने से पूर्व रोगी को देखभाल, रोगी का जीवन बचाना और मरीज को शांत रखने की चेष्टा रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सा शब्द का सर्वप्रथम किसके द्वारा अपनाया गया? जो शब्द था प्राथमिक चिकित्सा या उपचार, उसको किसने सबसे पहले अपनाया था? तो वो थे सेंट जॉन कह सकते हैं ambulance association of England, England के द्वारा अपनाया गया था। तो इंग्लैंड जहां भी लिखो वहां तुरंत लगा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मैंने कहा था आपसे एक फुल फॉर्म आपको बताऊंगा राइस की, आर आई सी ई, जिससे हम जब भी चोट लग जाती है तो पहला उपचार हम इसका करेंगे। पहले क्या करेंगे, उसको आराम, मतलब उसे आराम से लेटाल देंगे। फिर बर्फ, यदि बर्फ है तो उस चोट पर बर्फ रख दो उसके आसपास, तो उसका ब्लड साफ कम हो जाएगा। उसके बाद में दबाना और उठाना, मतलब क्या है, दबाना और उठाना, जो आपको दबा के उसको बांधना और उसको खड़ा कर देना, ठीक है, यही सब के अंतर्गत आता है। लास्ट क्वेश्चन है पचास क्वेश्चन, बाकी हम क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पार्ट टू में। हमने पार्ट वन में केवल क्वेश्चनों को देख रहे हैं। यहां कह रहा है जब हड्डी बहुत सारे टुकड़ों में टूट जाती है तो ये किस प्रकार की अस्थि भंग या फिर फ्रैक्चर कहलाती है। जब हड्डी के बहुत सारे टुकड़े हो जाते हैं नन्हे नन्हे, तो फ्रैक्चर है वो किस प्रकार का है? तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी को हम लॉक करेंगे, जिसे हम कैम्यूटेड फ्रैक्चर बोलते हैं, ठीक है। मतलब कम्युनिकेशन कह सकते हैं, कम्युनिकेशन मतलब कम्युनिकेशन मतलब कि जुड़ा हुआ, इधर उधर से जुड़कर हड्डी टूटी है, फ्रैक्चर बहुत ज्यादा छोटे छोटे है तो उसे कम्युनु कम्युनिकेशन हुई है, ऐसे करके आप याद रखते हैं ना। तो यहाँ कम्युनिटेंड फ्रैक्चर, ठीक है, तो कम्युनिटेंड फ्रैक्चर के नाम से इसको जानते हैं। तो कम्युनिटेड फ्रैक्चर जो होता है वो हड्डी के छोटे छोटे टुकड़ों को बात करता है। वहीं इक्यावन जो क्वेश्चन है वो अस्थि भंग होने की संभावना सबसे ज्यादा किस अंग में होती है? तो वो होती है भुजा में। सबसे ज्यादा हाथ टूटते हैं लोगों के, ये सबसे ज्यादा होती है। तो हम यहाँ इक्यावन क्वेश्चन को देख चुके हैं, बाकी हम पार्ट टू में देखेंगे। आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। बाकी पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, वहां भी आपको लिंक दे रखा है। Thank you.